Hello friends, welcome back to our channel. आज हम बात करते हैं एक ऐसे लिक्विड फर्टिलाइज़र की जो प्याज और लहसुन के छिलकों से बना रही हूँ। ये लहसुन है, इसे साइड कर देती हूँ, इसे मिट्टी में लगाने के लिए लाई हूँ। किसी डिश में इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा लगता है। तो आज हम इसके गुणों के बारे में जानेंगे। सबसे पहले तो ये ईज़िली अवेलेबल हो जाता है हमें अपने ही घर के किचन से। इन छिलकों में काफ़ी मात्रा में फास्फोरस, पोटेशियम, जिंक, मैग्नीशियम होता है। हाँ, इसमें नाइट्रोजन नहीं होता है। और इसमें एक बहुत ही ख़ास चीज़ पाई जाती है जिसकी वजह से हमारे आँसू भी निकलते हैं, उसे सल्फ़र कहा जाता है। इसी सल्फ़र की वजह से हमारी आँखों से आँसू निकलते हैं और यही सल्फ़र उन कीट पतंगों को भी हमारे गार्डन के प्लांट को नुकसान पहुंचाते हैं, उन्हें दूर रखता है। इसकी तीव्र गंध की वजह से वो सब हमारे प्लांट से दूर रहते हैं। इसमें कई ऐसे पोषक तत्व भी होते हैं जो सॉइल को उपजाऊ शक्ति प्रदान करते हैं और प्लांट के ग्रोथ को बढ़ाने में भी सहायक होते हैं। तो सभी छिलकों को इकट्ठा करके मैंने पानी में डाल दिया और करीब तीन से चार दिन के लिए इसे ढक कर ऐसे ही छोड़ दिया। वैसे तो 24 घंटे में ही पानी का कलर पूरी तरह से बदल जाता है, बट इसके सभी पोषक तत्व पानी में अच्छे से आ जाए, इसके लिए आपको तीन से चार दिन के लिए इसे छोड़ना है। इसमें पानी मिला के अच्छे से डाइल्यूट कर लेंगे ताकि सभी प्लांट्स के लिए हेल्दी तैयार हो जाए और उन्हें मिल जाए। फिर मैंने इसे मिक्स करने के बाद एक बकेट में अलग से निकाल लिया है और उसी बकेट में से सभी प्लांट को दे दूँगी। इसमें थोड़ा सा और पानी डाल के अच्छे से मिक्स कर लूँगी क्योंकि बहुत सारे प्लांट हैं और सभी को देना होता है। इसमें एंटीबैक्टीरियल तत्व भी पाए जाते हैं जिसकी वजह से हम अपने प्लांट को फंगस या फिर किसी और इंसेक्ट्स अटैक से बचा सकते हैं। ये सभी तरह के प्लांट के लिए उपयोगी उपयोगी होता है, चाहे वो फ्लावर प्लांट हो, फ्रूट प्लांट हो या कोई और दूसरा प्लांट हो। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर देना।